नमस्कार निवेशकों, Teji Mandi में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं हेमा धौलाखंडी। stock split के बारे में आप में से ज़्यादातर लोग जानते होंगे, पर क्या आप रिवर्स स्टॉक स्प्लिट के बारे में भी जानते हैं? अगर हाँ तो अच्छी बात है और नहीं तो कोई बात नहीं, आज हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। आपके पास काफ़ी सारे छुट्टे पैसे हो जाएं तो आप अक्सर चाहते हैं कि इतने सारे छुट्टे पैसों के बजाय एक बड़ा नोट मिल जाए तो अच्छा है। चिल्लर की कीमत इंसान को कुछ कम ही लगती है। ऐसा ही कुछ स्टॉक के साथ भी है। जब किसी कंपनी को अपने स्टॉक की कीमत बढ़ानी हो तो वो पाँच और दस जितने भी चाहे वो उन स्टॉक को मर्ज करके एक स्टॉक में बदल देती है। बस यही है रिवर्स स्टॉक स्प्लिट। जहां stock split में स्टॉक की संख्या को डिवाइड करके कम कर दिया जाता है, वहीं रिवर्स में उसका उल्टा किया जाता है। यहाँ कई स्टॉक को जोड़कर एक में बदल दिया जाता है। याद रखें कि stock split में जहाँ स्टॉक के साथ साथ उसके शेयर की कीमत कम हो जाती है, वहीं रिवर्स स्टॉक स्प्लिट में उस शेयर की कीमत ज़्यादा हो जाती है। लेकिन कंपनी की कैपिटलाइजेशन और आपके इन्वेस्टमेंट में स्टॉक स्प्लिट की तरह ही कोई फर्क नहीं पड़ता। एग्जाम्पल से समझें तो मान लीजिए आपके पास एक कंपनी के दो सौ शेयर हैं, इसमें प्रति शेयर की कीमत दस रुपये है, तो आपको कुल इन्वेस्टमेंट हो गया दो हज़ार रुपये। अब कंपनी चाहती है कि वह स्टॉक को मर्ज करके शेयर की कीमत बढ़ाए। ऐसे में कंपनी ने प्रति पाँच शेयर को मर्ज करके एक शेयर को तैयार कर लिया, यानी आपके पाँच शेयर के बदले अब आपके पास एक ही शेयर होगा। ऐसे में आपके पास जहां पहले दो सौ शेयर थे, रिवर्स स्टॉक स्प्लिट के बाद आपके पास महज चालीस ही शेयर रह जाएंगे। लेकिन शेयर की कीमत की बात करें तो वो प्रति शेयर अब पचास रुपये हो जाएगी। ऐसे में आपका कुल निवेश दो हज़ार का ही रहेगा। अब सवाल आता है कि कंपनी आखिर रिवर्स स्टॉक स्प्लिट या स्टॉक मर्ज क्यों करती है? तो इसके भी हर कंपनी के पास अपने कई कारण होते हैं। पहला कारण है अपने शेयर की कीमत को बढ़ाना। कई बार कंपनियों को लगता है कि स्टॉक की कीमत काफ़ी कम हो गई है, जिस वजह से उसके शेयर की अहमियत को कम आंका जा रहा है। जैसा कि अक्सर हम सौ के चिल्लर और नोट में अंतर करते हैं, तो इस अहमियत को बढ़ाने के लिए कंपनी शेयर को मर्ज करके अपने शेयर की कीमत और इज्जत बढ़ाने की कोशिश करती है। इस कीमत को बढ़ाने का फायदा यह है कि एक तो एक निश्चित कीमत से नीचे होने पर शेयर को पेनी स्टॉक माना जाता है, जिसमें ज़्यादातर म्यूचुअल फंड कंपनियां या बड़े निवेशक निवेश करना पसंद नहीं करते हैं। ऐसे में कीमत बढ़ाकर बड़े निवेशकों और संस्थाओं को आकर्षित किया जाता है। दूसरा यह कि एक निश्चित कीमत से नीचे होने पर कई स्टॉक एक्सचेंज ऐसे शेयर को डीलिस्ट भी कर देते हैं, यानी यदि किसी शेयर की कीमत मिनिमम शेयर प्राइस से कम है तो उसे डीलिस्ट कर दिया जाता है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए शेयर की कीमत को बढ़ाया जाता है।
अब इसके नुकसान की बात करें तो रिवर्स स्टॉक स्प्लिट को बाजार में ज़्यादा नेगेटिव ही माना जाता है, क्योंकि बाजार को शंका होती है कि कंपनी रिवर्स स्टॉक स्प्लिट इसलिए कर रही है क्योंकि उसके दाम ज़रूरत से ज़्यादा गिरने वाले हैं। दूसरा, stock split के विपरीत इससे बाजार में उस शेयर की लिक्विडिटी कम हो जाती है क्योंकि शेयर की संख्या घट जाती है, जिसके कारण ट्रेडिंग पर प्रभाव पड़ता है। खैर, कई बार निवेशक ये समझकर कि रिवर्स स्टॉक स्प्लिट के जरिए कंपनी अपने शेयर प्राइस को आर्टिफिशियल तरह से बढ़ाने की कोशिश कर रही है, बिकवाली शुरू कर देते हैं, लेकिन यह एक मिसकंसेप्शन है। हमारी राय है कि हमेशा कंपनी के फंडामेंटल की जांच करके ही स्टॉक को पिक करें। ऐसा करने पर आपको पैनिक सेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे फाइनेंस से जुड़े किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।